नमस्कार, मैं हूं विस्मय अलंकार और अभी आपके सामने आया हूं सप्ताह भर की न्यूज़ डायरी को लेकर। जी हां, इस सप्ताह क्या क्या घटना हुई हजारीबाग में जो प्रमुख रही, उनकी चर्चा अभी होगी। सबसे पहले अगर विकास की बात करें तो ज़िले में दो बैठकें हुई हैं। एक बैठक बीस सूत्री को लेकर था, जिसमें सत्यानंद भोक्ता शामिल हुए थे इस बैठक में और उन्होंने बीस सूत्री के जो कार्यक्रम चल रहे हैं ज़िले में उसे कैसे बेहतर किया जाए, कैसे समन्वय स्थापित किया जाए, इस पर चर्चा हुई और एक तरह से कह सकते हैं कि ये ये जो बैठक थी वो थोड़ी सफल जरूर रही। दूसरी बैठक दिशा को लेकर हुई। दिशा की बैठक में जयंत सिन्हा जो सांसद हैं वो शामिल हुए, आसपास के विधायक जो हैं हजारीबाग के जेपी पटेल हैं, सदर के मनीष जायसवाल हैं, इन सब लोग इस बैठक में शामिल हुए और इन लोगों ने एलएनटी कंपनी को फटकार लगाई जो यहाँ पेयजल की यो योजना है उस पर काम कर रही है, लेकिन सड़कों पर पाइप बिछाने के क्रम में जो तोड़फोड़ की गई है और कई सड़कों को ऐसे ही छोड़ दिया गया है, उसको लेकर काफ़ी फटकार लगाई गई और कहा गया कि आप इन सड़कों को जल्द से दुरुस्त कीजिए जिसे आपने पाइप लगाने के दरमियान ख़राब किया है। तीसरी जो शहर की घटना कह सकते हैं वो बड़ी घटना थी कि शांतिपूर्ण तरीके से बकरीद मनाई गई। किसी तरह का कुछ जो ज़िले में कुछ सब चीज़ें शांतिपूर्ण तरीके से हुई, ये एक सबके लिए राहत की बात रही। हर्षोल्लास के साथ बकरीद मनाई गई। और चौथी घटना की हम हजारीबाग में इस सप्ताह की अगर हम बात करें तो चौथी घटना ये हुई कि जो आरटीपीसीआर वैन है, पूरे राज्य में पांच जिलों को आरटीपीसीआर वैन दिया गया है। ये गांव के क्षेत्र में जाएंगे और वहाँ वहाँ पे जो ग्रामीण इलाके हैं वहाँ पे 24 घंटे के अंदर आरटीपीसीआर की रिपोर्ट देंगे। तो कोविड के जो थर्ड फेज को आने की बात कही जा रही है उससे लड़ने के लिए एक बहुत अच्छी पहल हुई और जो पांच ज़िले को ये वैन मिला है उसमें से एक हजारीबाग भी है, जिसे और इस वैन को बड़का गांव रवाना किया गया। उस इलाके के जो दूर दराज के लोग हैं वो अब आरटीपीसीआर की जो जांच है वो आसानी से करवा सकेंगे और 24 घंटे के अंदर रिपोर्ट भी पा सकेंगे और यह पूर्णतः निःशुल्क भी है। तो ये एक बड़ी अच्छी खबर बड़का गांव इलाके के लिए। हालांकि वो वैन और भी जगहों पे लगातार इसी तरह से घूमती रहेगी। अगली घटना जो है वो इचाक के भराजों से है, जो ये कल ही घटना घटित हुई है शनिवार को। और इसमें एक जो जूनियर इंजीनियर है वो जब भराजो गांव गए थे बिल के भुगतान को लेकर, बिजली का जो बकाया बिल है उसके लिए जो ये गए थे, लोगों को, लोगों से बात कर रहे थे कि अपने बिल को भरिए नहीं तो बिजली काट दी जाएगी, और उसके बाद गांव वालों ने उन्हें बड़ी बुरी तरह से मारा है। उनके साथ मारपीट गई, रॉड और डंडे से वार हुआ है और उसके बाद उन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया है। तो ये एक बड़ी घटना थी। और इस सप्ताह की सबसे चर्चित घटना जो परसों रात को घटी थी, जिसका पता कल लगा, वो था कि तीन साल पहले माहेश्वरी परिवार हजारीबाग का जो सबसे चर्चित कांड रहा था, जिसमें से छः लोग मृत पाए गए थे। आत्महत्या और हत्या के बीच लगातार पुलिस, आमजन, सारे लोग इस इसकी बात करते रहे कि आखिर यह आत्महत्या है या हत्या है, या हत्या करने के बाद आत्महत्या कर कर लिया गया है। लगातार तीन सालों से ये बातें चल रही थी और उसके बाद सरयू राय जो मंत्री, जो नेता हैं, उनके कहने पे, उनके लगातार दबाव के बाद इसे सीआईडी को, इस जांच को सौंप दिया गया और सीआईडी इस मामले की जांच भी लगातार कर रही है। इसी दौरान शुक्रवार की रात को जो फ्लैट है जहां माहेश्वरी परिवार रहता था और जहां ये घटना घटी थी, उसके फ्लैट के दरवाजे को किसी ने तोड़ दिया। अब फिर दो शंका वहां से लगातार हो रही है कि ये जो घटना घटी है, जो दरवाज़ा तोड़ा गया, क्या ये चोरी के उद्देश्य से तोड़ा गया या फिर सबूत को मिटाने के उद्देश्य से तोड़ा गया। पुलिस ने मामला दर्ज कर लिया है और जांच जारी है। हालांकि अभी तक कुछ निकलकर सामने नहीं आ पाया है कि किसने इस घटना को अंजाम दिया है। तो ये थी सात दिनों की बड़ी घटनाएं जो हजारीबाग में घटित हुई। विस्मय अलंकार लगातार डॉट इन के लिए।
न्यूज अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आप हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। बने रहे लगातार डॉट इन के साथ।